नमस्कार, आप देख रहे हैं The News और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है बंगाल से। आपको बता दें कि एक बार फिर से बंगाल की कानून व्यवस्था को लेकर के बड़ा सवाल उठा है। बता दें दरअसल BJP के युवा मोर्चा के कार्यकर्ता की चाकुओं से मार करके हत्या कर दी जाती है। बता दें कि यह हत्या दरअसल दिन दिहाड़े की गई है। वहीं इसके खिलाफ BJP कार्यकर्ता और साथ ही भारतीय जनता पार्टी युवा मोर्चा के कार्यकर्ताओं ने आज बंद का आह्वान किया है और उनका कहना है कि राज्य में इस तरीके से कानून व्यवस्था के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है और tmc के गुंडे इसके पीछे शामिल हैं, यानी कि उन्होंने इस हत्या को लेकर के tmc पर सीधे सीधे आरोप लगाया है। तो वहीं दूसरी ओर कांग्रेस के नेता adhir ranjan chowdhury ने भी ममता सरकार पर जमकर हमला बोला है। जिस तरीके से पंचायत चुनावों के दौरान हिंसा हुई है, इस पर तो उन्होंने हमला बोला ही है, साथ ही मालदा की घटना को लेकर के भी adhir ranjan chowdhury ने ममता सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि आज राज्य में कानून व्यवस्था की स्थिति बद से बदतर हो चुकी है, आरोपियों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जानी चाहिए और सरकार को एक्शन लिया जाना चाहिए। तो वहीं दूसरी ओर BJP के तमाम ऐसे नेता हैं जिनका कहना यह है कि पंजाब में देखने को मिल रहा है कि कैसे प्रताप सिंह बाजवा जो हैं वो आम आदमी पार्टी के खिलाफ बोल रहे हैं। तो वहीं अब बंगाल में adhir ranjan chowdhury जो हैं वो mamata banerjee को लेकर के आरोप लगा रहे हैं। कहीं ना कहीं ये जो india है, विपक्षियों का महागठबंधन, उनमें कोई बात जो है वो ठीक नहीं दिखाई दे रही है। क्या भविष्य में चुनाव से पहले बड़ी फूट हो जाएगी? क्योंकि ये जो नेता हैं वो अपने अपने आला कमान के फैसले से खुश नहीं दिखाई दे रहे हैं, उनके इस गठबंधन से खुश नहीं दिखाई दे रहे हैं। तो वहीं दूसरी ओर कहा यह भी जा रहा है कि जिस तरीके से राजस्थान में राजेंद्र सिंह गुड्डा ने अपनी सरकार के खिलाफ बोला तो उनका पत्ता कट गया, तो कहीं ऐसा ही चीज adhir ranjan chowdhury के साथ ना हो जाए, क्योंकि वो लगातार बंगाल पंचायत चुनाव के खिलाफ भी बोलते रहे हैं और अभी मालदा की घटना को लेकर के भी उन्होंने ममता सरकार पर बड़ा सवाल उठाया है। आपको बता दें दरअसल पश्चिम बंगाल के उत्तर दिनाजपुर के इस्लामपुर इलाके में भारतीय जनता पार्टी युवा मोर्चा ने 12 घंटे की हड़ताल का आह्वान कर दिया है, जिसे देखते हुए इस्लामपुर इलाके में सुरक्षा बढ़ा दी गई है। बता दें कि बीजेवाईएम के प्रदेश अध्यक्ष इंद्रनील खान का दावा है कि इस्लामपुर में एक पार्टी कार्यकर्ता की दुकान पर चाकू मार करके हत्या कर दी गई है। बता दें इसी के साथ ही कहा यह जा रहा है कि ये जो हत्या है वो tmc के गुंडों ने की है। दरअसल जो भारतीय युवा मोर्चा कार्यकर्ता है उसकी एक दुकान थी और दुकान में tmc के गुंडे दरअसल हफ्ता मांगने के लिए आए थे और BJP कार्यकर्ता ने हफ्ता देने से मना कर दिया, जिसके बाद tmc कार्यकर्ताओं ने उसे दिन दहाड़े चाकू मार करके हत्या कर दी है। इसके बाद से ही लगातार BJP के तमाम नेताओं में गुस्सा है और उन्होंने बंद का आह्वान किया है। सुनिए इंद्रनील खान क्या कह रहे हैं।
देखिए, आशिम शाह एक युवा कार्यकर्ता है भारतीय जनता युवा मोर्चा का, और वो अपने मेहनत से अपना काम कर रहा था। उनका अपना एक दुकान था और उस दुकान में वो अपना जब काम कर रहा था तब तृणमूल का जो तोलाबाज है, तृणमूल को लोग ऐसे नहीं कहते हैं तोलाबाज, उनका जो पूरा नेता नेत्री सब लोग हैं वो लोग पूरा तोलाबाज लोगों को चलाते हैं। ऐसे एक तोलाबाज उनको उस मार्केट से तोलाबाजी करने आ गया था और उसने हमारे आसिम ये जो लड़का है वो उसको उसका रेजिस्ट किया और जैसे ही ये तोलाबाजी रोकने का प्रयास किया तो उनको एकदम डे लाइट में दिन दहाड़े उनको एकदम चाकू से हत्या करके चले गए और कुछ ही घंटों के बाद असीम का देहांत भी हो गया। ये माने ये तो कोई एक्सेप्टेबल नहीं है कि असीम का गुनाह क्या था, उसका कोई गुनाह नहीं था, उसका एक ही गुनाह था, वो तोलाबाजी के खिलाफ अपना आवाज़ उठाया। और जो जो लड़का हमारे देश के लिए सोचता है, हमारे राज्य के लिए सोचता है, वो तोलाबाजी के खिलाफ, क्राइम के खिलाफ, क्रिमिनल के खिलाफ, तोलाबाज लोगों के खिलाफ आवाज़ तो उठाएगा ही, मगर उसका सज़ा मौत होगा क्या? मगर ये mamata banerjee का प्रशासन है, mamata banerjee का सरकार चल रहा है एवं पश्चिम बंगाल पे जहाँ तृणमूल का ये आश्रित जो ये गुंडा लोग है, जो ये तोलाबाज लोग है, उन लोग ऐसे ही घूम रहा है, खुलेआम घूम रहा है। ये पूरा पश्चिम बंगाल का तस्वीर है और इसीलिए आप जैसे मालदा में आपको देख रहा है कि जैसे उनको विवस्त्र करके दो औरत लोगों का भी इज्जत से लेके खिलवाड़ किया और अभी आप देख रहे हैं ये उत्तर दिनाजपुर पे, ये पूरा उत्तर बंगाल में ही ऐसा चल रहा है। अभी उत्तर दिनाजपुर पे भी ये घटना घटा।
सर, आज जो है ना बारह घंटा का बंद भी ऑब्जर्व किया जा रहा है इस्लामपुर में, तो क्या स्थिति है, कैसा रिस्पांस है, क्या कहेंगे?
देखिए, इस्लामपुर के जो लोग हैं दे आर जस्ट शॉक्ड जो ऐसे हो सकता है तोलाबाजी के खिलाफ एक लड़का, एक युवा ने आवाज़ उठाया है, उसके लिए उसको दिन दहाड़े ऐसे खून करके चले गए। ये लोग जो आम जनता है वो पूरा शौक में है और उनका पूरा समर्थन है भारतीय जनता युवा मोर्चा के साथ, क्योंकि हम लोग तोलाबाजी के खिलाफ आवाज़ उठा रहे हैं, हम लोग क्राइम के खिलाफ आवाज़ उठा रहे हैं, क्रिमिनल के खिलाफ आवाज़ उठा रहे हैं और जो लोग क्रिमिनल है उन लोगों को सही जगह ठिकाने लाने तक भारतीय जनता युवा मोर्चा पूरा पश्चिम बंगाल में हर ज़िला में आज विक्षोभ कर रहा है।
इसी के साथ ही सुरजीत सेन ने भी आरोप लगाया है कि असीम साहा ने tmc के गुंडों को हफ्ता देने से मना कर दिया। इसके बाद शनिवार को चाकू मारकर उनकी हत्या कर दी गई है। इन इंद्रनील खान ने भी इस घटना का सीसीटीवी फुटेज अपने Twitter हैंडल पर जारी किया है। बताया जा रहा है कि कारोबार करने वाले आसिम शाह पर चाकू से कई बार वार किए गए, जिससे इतना खून बहा कि मौके पर ही उसकी मौत हो गई। BJP की ओर से आरोप लगाया गया है कि इस्लामपुर में कारोबार करने के लिए tmc के गुंडे को हफ्ता देना पड़ता है। सुरजीत सेन ने यह कहा है कि ऐसा नहीं करने पर कोई यहाँ कारोबार नहीं कर सकता। उनका आरोप था कि इस्लामपुर में प्रशासन नजर ही नहीं आती है। BJP नेता ने कहा कि आज वो असीम साहा के साथ हुआ, वो कल किसी और के साथ भी हो सकता है। उन्होंने उम्मीद जताई है कि सभी लोग बंद का समर्थन करेंगे। फिलहाल इलाके में बड़ी तादाद में पुलिस को तैनात किया गया है और साफ तौर से ये जो घटना देखी गई है उसको लेकर के एक बार फिर से बंगाल के शासन को लेकर के सवाल उठता है, कानून व्यवस्था को लेकर के सवाल उठता है, क्योंकि जिस तरीके से बंगाल के पंचायत चुनाव के दौरान जो तस्वीरें आई है इसको लेकर के पहले ही बंगाल की जो छवि है वो धूमिल हो चुकी है। वहीं दूसरी ओर बात की जाए तो हाल ही में बेंगलुरु में आयोजित संयुक्त विपक्ष की दूसरी बैठक में कांग्रेस और tmc ने संयुक्त मोर्चा बनाने पर रजामंदी जाहिर की थी। दोनों पार्टियों के नेताओं ने इस मौके पर अच्छा सौहार्द भी दिखाया। इस बैठक में विपक्षी दलों ने मिलकर अपने मोर्चे का नाम Indian National Developmental Inclusive Alliance यानी कि india रखा, मगर इसके 10 दिन से कम समय के बाद ही पश्चिम बंगाल में दोनों पार्टियों के बीच संबंधों की कड़वाहट एक बार फिर से सबके सामने देखी जा रही है। इससे यह संकेत मिलता है कि 26 पार्टियों के समूह के भीतर अभी भी कई मुद्दों को सुलझाया जाना बेहद जरूरी है और ये बाकी भी है। बता दें कि शनिवार को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में बंगाल कांग्रेस के अध्यक्ष और लोकसभा में पार्टी के नेता adhir ranjan chowdhury ने mamata banerjee के नेतृत्व वाली tmc सरकार पर जमकर हमला बोला है। उन्होंने कानून व्यवस्था को लेकर के ममता सरकार से सवाल पूछा है। बता दें, कांग्रेस सांसद adhir ranjan chowdhury ने कहा कि पश्चिम बंगाल की कानून व्यवस्था की स्थिति बेहद खराब होती जा रही है और मालदा की घटना से ये दर्शाती है कि सिर्फ मालदा ही नहीं बल्कि बंगाल के कई अन्य स्थानों पर पंचायत चुनाव के बाद महिलाओं पर अत्याचार हुए हैं। ये बेहद निंदनीय है और अपराधियों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जानी चाहिए। साथ ही adhir ranjan chowdhury ने यह भी कहा कि ममता 2011 में कांग्रेस की मदद से सत्ता में आई थी, तब उन्होंने इस बात से इनकार कर दिया था। राज्य की जनता का अब mamata banerjee से मोह भंग हो चुका है, इसलिए उन्हें लगा कि अब उन्हें कांग्रेस से हाथ मिला लेना चाहिए। tmc को अब कांग्रेस की सख्त जरूरत है।
ये बंगाल की कानून और स्थिति बदतर होते जा रहे हैं, इसी को दर्शाते हैं मालदा की इस घटना। सिर्फ मालदा ही नहीं बल्कि बंगाल में भी बहुत सारे जगह में चुनाव और चुनाव के उपरांत एक के बाद एक अत्याचार की घटना, महिला पे इस तरीके की असम्मान करने की घटना ये घट रही है। ये बेहद निंदाजनक है और इसके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। दोषियों को जल्द से जल्द पकड़ना जरूरी है और दोषियों को सजा देने के लिए यहाँ के प्रशासन हर संभव प्रयास करे, ये हमारा मांग भी है।
वहीं जिस तरीके से यहाँ पर adhir ranjan chowdhury ने ममता सरकार पर हमला बोला है, और वहीं अगर हम पंजाब की बात करें तो पंजाब में भी आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के बीच कुछ भी ठीक नहीं दिखाई दे रहा है। उधर दिल्ली के भी कई सारे ऐसे नेता हैं जो कि कांग्रेस आला कमान के इस फैसले से काफी ज्यादा नाराज हैं, जिस पर उन्होंने अरविंद केजरीवाल का समर्थन देने की बात कही है और गठबंधन का हिस्सा बनाया है। और यही तस्वीर अब बंगाल में भी देखने को मिल रही है, जहां पर कांग्रेस और tmc के बीच में कुछ खास अच्छा नहीं चल रहा है। तो वहीं सीपीआईएम की बात करें तो यहां पर भी ये कड़वाहट जारी है। अब ऐसे में तमाम जो दल हैं वो एक दूसरे को लेकर के कई सारे मुद्दे पर मनमुटाव साफ तौर से देखने को मिल रहा है। अब इस मामले को लेकर के BJP और जनता ने कटाक्ष किया है और उनका कहना है कि क्या 2024 से पहले ये जो विपक्षी दलों का महागठबंधन है वो बचेगा या नहीं बचेगा, क्योंकि तमाम नेता एक दूसरे के खिलाफ लगातार बोलते हुए नजर आ रहे हैं। तो वहीं कुछ लोगों का यह भी कहना है कि राष्ट्रीय स्तर पर महागठबंधन और आला कमान के लोग इतने अंधे हो चुके हैं कि अपने ही पार्टी के कार्यकर्ताओं के ऊपर जो अत्याचार किया जा रहा है उनकी बातों को तक नजरअंदाज कर दिया जा रहा है। बता दें BJP नेता निशिकांत दुबे हैं, वे ट्वीट कर कहते हैं कि कांग्रेस पार्टी को Modi जी के विरोध के अलावा कुछ दिखाई ही नहीं दे रहा है। कम से कम अपने वरिष्ठ नेता adhir ranjan chowdhury की बात समझकर tmc के खिलाफ संसद से लेकर सड़क तक आंदोलन कर महिलाओं व बच्चों की सुरक्षा कर लेनी चाहिए। इसी के साथ ही BJP नेता और प्रवक्ता शहजाद पूनावाला कहते हैं कि adhir ranjan chowdhury ने मालदा में जो महिलाओं के साथ अत्याचार किया गया है उसको लेकर के tmc पर हमला बोला है। उधर प्रताप सिंह बाजवा ने पंजाब में आम आदमी पार्टी पर हमला बोला है। केवल rahul gandhi का समर्थन करने के लिए कांग्रेस जमीनी हकीकतों को नजरअंदाज करती है। अपने राज्य के नेताओं और इकाइयों को नजरअंदाज कर देती है। अब वो पंचायत चुनाव में लोकतंत्र की हत्या या बंगाल में महिला अत्याचार के लिए ममता दीदी को आ, बोलने की हिम्मत नहीं रख सकते हैं और ना ही कभी इस मामले में बोल पाएंगे। आश्चर्य की बात तो ये है कि क्या adhir ranjan chowdhury को भी आ, पद से बर्खास्त कर दिया जाएगा, जिस तरीके से राजस्थान में राजेंद्र सिंह गुढ़ा के साथ हुआ। तो वहीं BJP नेता तजिंदर पाल सिंह बग्गा ने भी जोरदार हमला बोलते हुए कहा कि india india में लड़ाई हो रही है, india से कोई अब हस्तक्षेप करेगा और india को india के खिलाफ ही चुप करा दिया जाएगा। दरअसल इन्होंने india शब्द का प्रयोग किया है, जो कि विपक्षी दलों का नाम रखा गया है, और इसी पर तंज कसते हुए उन्होंने पूरी बात कह डाली है। फिलहाल इस खबर को लेकर के आपकी क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।